की नरेला के अंदर स्कीम चल रही है सस्ताधर अवासी योजना जिसमें डीडिये आपको दो से तीन तरह के फ्लाट दे रही है पहला फ्लाट है EWS जो डीडिये दे रही है 11,70,000 रुपे का 1BHK 40 गज में बना हुआ काफी अच्छी सोसाइटी में दे रही है चार दो चार दिवारी के अंदर बनी हुई है सोसाइटी अंदर बड़ा पार्क है, बॉंडरी वॉल है, कम्यूनिटी हॉल दे रखा है सेकिन्ड ऑप्शन जो डीडिये आपको दे रही है 40 गज का LIG जो डीडिये दे रही है 12,00,000 रुपे में और तीसरा ऑप्शन जो डीडिये हमें दे रही है वो दे रही है लगबग 20 से 21 लाख रुपे में LIG फ्लाट 55 गज का विद लिफ्ट और पार्किंग भी भापर दे खुश कबरी की सुगात आच चुकी है कल हो जाएगी एक सितंबर और 10 सितंबर से बुकिंग चालू हो रही है आप सब जानते हैं डीडिये ने 40,000 फ्लैट्स उतारे हैं जिसमें सस्ता घर अवासी योजना मद्धे वर गिया अवासी योजना और दुवार का हाउसन स्कीम ह वो दुवार का वालों के लिए है और सस्ता घर अवासी योजना वो आप सब के लिए अगर आप भी चाते हैं सस्ता घर अवासी योजना का लाब उठाना तो 10 सितंबर से पहले आकर विजिट कर ले क्योंकि 10 सितंबर को जो सस्ता घर अवासी योजना के फ्लैट्स हैं वो और धिक्तम बुक हो जाएंगे और आप जो चाते हैं सपनों का घर खरीदना और किराई की जिंदगी से अजाद होके अपने सपनों के घर में शिफ्ट होना तो वो सपना आपका अधूरा रह जाएगा क्योंकि यहाँ पर सस्ता घर अवासी योजना के अंदर लाब फाइनैंसर ही उठा रहे हैं तो कि वो 4-5-5 फ्लैट इकट्टे उठा रहे हैं सस्ता घर अवासी ओजना का लाब उठाना तो जल्दी करें अपनी पसंद का फ्लैट देख जाएं क्योंकि आप चाते हैं अपना सपना पूरा करना मगर ये सपना आपका अधूरा ना रह जाए क्योंकि बहुत बड़े बड़े फाइनसर आते हैं और देख कर जाते हैं अगर आप चाते हैं अच्छी से अच्छी लोकेशन में अपना फ्लैट लेना और चाते हैं किराए के जिंदिगी से अजाद होके अपने सपनों का भर खरीदना तो 10 सितंबर से पहले आकर विजिट कर लें अपनी लोकेशन देख जाएं कि ऐसा ना हो कि आपका सपना धूरा रह जाए या ऐसा ना हो आपकी अच्छी लोकेशन कोई और ले जाए और आप भी चाते हैं अच्छी से अच्छी लोकेशन में अपना फ्लैट लेना तो डीडिये हाउसिं स्कीम का लाग आप उठा सकते हैं 10 सितंबर से बुकिंग चालू हो रही है और इसके अंदर EWS LIG फ्लैट से उता रहे हैं सस्ता घर आवासी योजना में जिनका प्राइज EWS का 11,54,000 से लेकर 11,00,000 जैसा कि आपने अभी वीडियो में सुना EWS 11,54,000 से लेकर 11,67,000 के बीच में है जिनका साइज 34 मीटर है 40 गज में और LIG फ्लैटों की बात करते हैं अगर LIG फ्लैट लेते हैं LIG फ्लैटों के भी साइज है और लोकेशन के साफसे रेट भी है LIG फ्लैट जो है वो 11,90,000 से शुरू है और जो 11,90,000 पे के LIG फ्लैट से हैं उनका साइज भी 34 मीटर है वो भी 40 गज में है अगर आप LIG की बात करते हैं जो 12 से 13 मंजिल वाले हैं जिनके अंदर लिफ्ट लगी हुई है उनकी बात करते हैं तो वो 49 मीटर है अगर आप नरेला के अंदर DDA का EWS फ्लैट लेना चाते हैं तो EWS फ्लैट की बुकिंग 10 सितंबर से शुरू हो रही है उससे पहले आप रेजिस्ट्रेशन करा लें रेजिस्ट्रेशन का जो अमाउंट है DDA का वो 25 सो रुपे है जिसके नाम पे भी आप फ्लैट लेना चाते हैं चाहे वो आपकी मदर हो फादर हो ब्रदर हो उसी के नाम से रेजिस्ट्रेशन कराएं ताकि बुकिंग करते वग कोई दिक्कत परिशानी ना हो और रेजिस्ट्रेशन के लिए आपको आपका पैन कार्ड अधार कार्ड एक इमेल आईडी और एक फोन नंबर की ही जरूरत ह जब आप बुकिंग कराएंगे तो EWS का बुकिंग अमाउंट DDA ने 50,000 रुपे रखा है LIG का बुकिंग अमाउंट DDA ने 1,000,000 रुपे रखा है बुकिंग कराते वक्त आपको पैन कार्ड अधार कार्ड पास्पोर्ट साइज पोटोग्राफ जिसके नाम पे आप फ्लैट ले रहे हैं उसके signature साथ ही में एक cancel check की भी जरूरत है जिसके नाम आप फ्लैट करा रहे हैं इन documents को booking से पहले ready रखे और जो payment आपने DDA में करनी है वो payment या तो आपके debit card से जाएगी या फिर वो payment आप net banking के थूप कर सकते हैं DDA, check या cash ये तीनों ही method DDA की booking और registration में नहीं चलेंगे तो पहले से ही तयार रहें क्योंकि DDA का इस बार का plan है पहले आओ पहले पाओ तो इस बार नरेला में जो flat आए हैं EWS 11,70,000 में वो बहुत ए कम flat हैं और सभी लोग उसको लेना चाते हैं और 11,70 में नरेला में तो ground floor भ पने वाली है 10 तारिक को नरेला के अंदर 11,70,000 में लगवग 70,80 ही flat हैं और लेने वाले कई हजारों हैं तो जो सारी तयारी के साथ 10 तारिक को बैठेगा और registration और booking कर लेगा उसको वो flat मिल जाएंगे जो पीछे रह जाएगा उसे ground floor नहीं मिलेगा 11,70,000 में अगर आप इन क्योंकि booking कराना चाते हैं registration कराना चाते हैं तो हमारा office यहीं है नरेला के sector G2 में pocket 2 में आप नरेला आ सकते हैं हम आपको visit कराएंगे registration और booking से लेके possession तक का जो process है उसमें हम आपकी help करेंगे यह service हम अपकी तरफ से देते हैं आपको तो आप आए नरेला और flat book कराएं डीडिय नरेला के अंदर LIG flat भी उतारे हैं जो LIG flat है नरेला में वो दो तरह के हैं अगर आप नरेला में सिरफ बारा लाग रुपे के आसपास की investment करना चाते हैं लेकिन आपके पास EWS certificate नहीं है तो डीडिये ने लगबग साड़े 400 flat जो EWS के हैं उसे LIG category में उतार दिया है LIG category में करने के बाद उस पे आपका income certificate की जरुवत नहीं होगी आपको 12 लाग देने होंगे और चाहे आप 10 लाग से उपर भी कमाते हों आप तब भी नरेला में एक 12 लाग रुपे का LIG 1BH के खरीच सकते हो अगर आप बड़ा LIG लेना चाहते हो जो 55 गचका है वो नरेला के अंदर sector G2 में DDA ने 25 लाग से 25 लाग रुपे का रखा है उनका size भी काफी अच्छा है लोगों को बहुत पसंद आ रहे हैं flat कई लोग उसमें जोड़ा लेना चाहते हैं तो आज जोड़े भी available हैं तो आप आओ नरेला और फ्लाट वुप कराओ अगर आप मध्य वर्गी अवासी योजना में apply करना चाहते हैं तो नरेला के अंदर तीन category के flat आए हैं मध्य वर्गी अवासी योजना में पहला है EWS, दूसरा है MIG, तीसरा है HIG मध्य वर्गी अवासी योजना की location नरेला में बहुत ही अच्छी है नरेला में मध्य वर्गी अवासी योजना में सेक्टर A1 से A4 को शामिल किया गया है जिसे हम यहाँ पे मनसा देवी का सेक्टर कहते हैं और यह main GT road पे पढ़ता है ऐसा सेक्टर आपको दिल्ली में कहीं पे भी नहीं मिलेगा आने वाले 5 से 10 सालों के अंदर सेक्टर A1 से A4 पूरी दिल्ली का बेस्टर होगा लोग इस जगा पे फ्लैट करीदना चाहेंगे बहुत ही प्राइम location पर है A1 में जो EWS फ्लैट DDN निकाले हैं वो 31 से 32 लाख उर्पे के निकाले हैं दो विद निफ्ट और पार्किंग है सेकंड जो MIG निकाले हैं वो दो कैटेगरी में निकाले हैं एक MIG वो है जो लगवख 75 लाख से 88 लाख उर्पे के हैं जिन पर DDN डिसकाउंट दे रही है 100 मीटर का फ्लैट है आपका 2BH के बना हुआ जो आपको 75 से 88 लाख उर्पे के बीच में मिल जाएगा और जो तीसरी कैटेगरी में MIG निकाले हैं DDA ने वो हैं पॉकेट 3, 4, 7 और 14 में वो MIG लगवख 1.1 CR से लेके 1.2 CR तक हैं उन पर DDN की तरफ से कोई कंसेशन नहीं दिया गया है और जो थर्ड कैटेगरी HIG निकाली है नरेला के अंदर वो भी काफी प्राइम लोकेशन पर है मेन हाइवे पर पढ़ती है वो 3BH के हैं फ्लाट जिनकी जो कॉस्टिंग है DDA ने 1.4 CR से 1.7 CR रखी है अगर आप नरेला में मध्यम वर्गी अवासी योजना में भी अप्लाइ करना चाते हैं A1 से A4 सेक्टर में EWS, MIG या HIG फ्लाट लेना चाते हैं तो आप हमसे संपरक कर सकते हैं उन फ्लाट का भी हम आपको काम पर बाके देंगे और जो EWS फ्लाट मध्यम वर्गी अवासी योजना में है उसका बुकिंग अमाउंट DDA ने 50,000 रखा है और MIG फ्लाट का बुकिंग अमाउंट DDA ने 4,000,000 रखा है और HIG का बुकिंग अमाउंट 10,000,000 रखा है यह सारे ही फ्लाट फ्री होल्ड है उन पे लगबग 80-90% लोन अवैलेबल है इन फ्लाट पे हम लोन करवा देते हैं Mostly यहाँ पे जो लोग आ रहे हैं वो Government Job Holder है और सभी के सभी SBI, PNB, ICI इन सब बैंक से लोन करवाना चाते हैं तो यह DDA के फ्लाट हैं कोई भी बैंक इन पे easily लोन दे सकता है आप SBI से भी लोन करवा सकते हैं तो आप आए नरेला हमसे संपरक करें कोई भी इशू अगर आपको आता है booking में, registration में, possession में या फिर लोन में आप हमसे संपरक कर सकते हैं चाहे आपकी booking G2 सेक्टर की है चाहे A1 से A4 सेक्टर की है हम आपकी book कराने में help करें अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like करें share करें उन तक पचाएं जो चाहते हैं किराई की जिन्दगी से अजाध होके अपने सपनों का घर खरिदना तो उनके लिए वीडियो काफी अच्छी हो सकती है आप इस वीडियो को अपने पडोसियों को रिष्सेदारों को अपने जानकरों के पास share करें अगर आप एक अच्छी investment करना चाहते हैं तो यहाँ पे काफी अच्छी investment भी है अच्छी location में property है flats हैं तो आकर वीडियो करें 10 सितंबर पर पहले आकर देखते जाएं और 10 सितंबर को अपना flat book कर लें कर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को like share कर दें और मिलता हूँ आप सबसे next वीडियो में ऐसे हमारी वीडियो को प्यार देते रहें like करते रहें शेर करते रहें इन फ्लेटों के ओपर 80 से 90% loan हो जाता है AWS का 50,000 रुपे booking amount है LIG का 1,000,000 रुपे MIG का 4,000,000 रुपे और HIG का 10,000,000 रुपे और आप भी चाहते हैं इन वीडियो को प्यार इन फ्लेटों को देखना तो आकर विजिट करें और अपने पुसंद का फ्लैट जल से जल लेने को कि आने वाले टाइम में आपको अच्छी से एच्छी लोकेशन नहीं मिलने वाली कल को यहां मेट्रो भी आएगी सब कुछ आएगा तो आने वाले टाइम में यहां पर चार से पांच ग्रार रेट मेट आ लाओ से नहीं दोड़ने वाद दो यहां से अपर में जो लाओ सखरी जब सुमार्ण झाल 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 झाल